शीह रिवेंश महराजी आपके चोड़ों में कोटी-कोटी प्राम महराजी इनका प्रशन है कि इन्होंने अपनी तरफ से सचे प्रेम किया पती से छलकपट जूट निंदा अपमान मिला इसलिए बस अपकी अपनी दो बच्चियों के प्रती करतबे निभाते हों लाली जू की आश्रित हूँ अलग रहती हूँ श्री जी कृपाल से एक नोकरी है जिससे श्री जी बच्चियों का पालन पोश्ण करते हैं कि प्रभू क्या सब छोड़ कर बस स्री जी के आश्रे जीवन वितीत करना चाहिए या अर्जुन की तरह सविधान के मुताबिक अपने बच्चों के हग के लिए प्रेक्षम करना चाहिए ऐसा लगता है यति मैंने दूसरा मार्क लिया तो मेरी श्री जी का आश्रे छूड़ गए हैं पर आप उन बच्चों की माँ है और उन बच्चों का पिता हो है तो वो शंपत्ति का अधिकार रखती हैं बच्चियां समयाने पर उनको उस अधिकार की प्राप्ति होगी तो वो भी सुख पूर्वक जीवन वितीत करेंगी माता पिता का जीवन होता है संतान की व कि यृष्ट करें इसमें कोई बाबाजी फ्टोडी कि हम भगवान के सारे बैट गए अंदर से भगवान का सारव बाहर से करतब्य है रेस्थीमें करतब्य करम को देखना चाहिए अपने अधिकारान उसाद उसमें आथ जो होगा सो फिर बच्चे हैं बच्चियां है बात है अब मनलो हम लोगों को पास आज नावे तो हम बूखे लेकर भी कीर्टन करेंगे क्योंकि हम लोगों को यह ट्रेनिंग दी गई है यह सिख्षा दी गई है शहना है भगवान जैसे रखेंगे वैसे रखना लेकिन ग्रेस्ती में करतब्य कर्म है उसमें अंदर से भगवान का सारा है और बाहर से अपने करतब्य कर्म को करना है अरजुन जी कह रहे हैं मैं भिक्षा मांग के खाऊंगा भगवान कह रहे नहीं युद्ध करो तुमारे लिए युद्ध रूपी करतब्य है तो अपने कर पालन करते हुए भागवान के भरूसे रहा है आगर भगवान का praelt लिकार? Q यड़जील ना छूड़ जाए इन सब करते हैं अंदर से आश्रे भगवान कर रखिए बहार से प्रेत्न कीजिए अर्जुन तो मार काट वाला उपदेश गरन कर रहे हैं सबकी गरदने उतारने काटना है आपको ऐसा कुछ लड़ना जगणना तो है नहीं अगर बच्चे थोड़ा सयाने हो तो उनके पिता के हग को दिला दीजिए क्योंकि तभी उनका जीवन थोड़ा सुवियस्तित हो पाएगा क्योंकि आपके पास इतने सामर्थे तो दिखाई नहीं दे रही कि आप इतने सक्षम हों के अपने पुत्रियों को सब तो उनके पिता के पास तो संपर्ति होगी तो फिर जरूरत नहीं है फिर तो आप समर्थ है आप अपने बच्चों को पढ़ा लिखा करके आप उनको फिर अच्छी नोकरी दिला सकते हैं प्रभू की नोकी मेरी जिंदगी भने रही अज़ा मदर्ट होने के नाते दोनों बच्चों को पाले के दे मुझे उनको टाइम देना पड़े तो शाह मुझे अपनी नोकी शोड़नी पड़े देखो यह लड़किया राइफल लिए हुए बारडर पे खड़े किस बात में काम है पुरुष से तो बच्चा बच्ची का वेद तो रखना नहीं चाहिए दो बच्ची है मतलब दो पुत्र हैं कोई उसमें भेद नहीं पढ़ा लिखा करके उनको अच्छे वह अपने अनक को शायोग मिल जाए अगर आपके पास ऐसी पर्याप्ट संपत्य है तो फिर कोई किसी से फिर क्या लड़ाई जगडा करने की जगड़त है बच्चों को पढ़ा लिखा कर आप उनको उनकी योग्यता प्रदान कर सके इतने संपत्य है आपके पास वरतमान में है शायद कर स कि उनका पालन पूशन करो जैसे आप उत्तम नोकरियां बच्चीयों को मिल जाए तो उनका जीवन सारतक हो जाएगा और आपका मां होना धन्य हो जाएगा आपने जो करतब किया ना भगवान देख रहे हैं कि आप कितना लड़ रहे हैं और लड़कर के आप अपने नोगे वाधिये कैसे माँ और एक माँ गौशाल कर रहे हैं बच्चों के लिए मेहनत कर रहे हैं अपने शुकों का त्याग कर रहे हैं तो यहीं तैक भगवान की प्राप्ति में सायोग तुम्हें उसे कोई tane कर सकता felं प्लग करती अब्च करती और त्याग पु कभी आप दुखी मत होएगा पुष्ट रहेगा परंपती जब साथ है तो नासवानपती ना भी हो तो क्या प्रकुड़ता है नासवानपती में लोग साथ छोड़ दे तो परंपती तो साथ है फिर क्या मस्त्र हो भगवान साथ है